भारती लोक्तंत्र में वर्तमान समयधानिक परिस्थितियों एवं भविश्य में चुनोतियों विशय को लेकर सम्विधान दिवस पर परिचर्चा का आयोजन किया गया। परिचर्चा के पूर मुख्य अतिति के रूप में विलाई स्पास सेंद्र आफिसर्स एसोसेशन के अध्यक्ष नरेंद्र बंचोर उपस्थित हुए। परिचर्चा को लेकर मुख्य अतिति नरेंद्र बंचोर और बियस पी एस सी एस्टी इंप्लाइज एसोसेशन के अध्यक्ष कोमल प्रसाद ने अपने प्रतिक्रिया दी। आज ये एक अच्छा एवजन यहां बिलाइस्पस सेंद्र के एस्टी स्टी सेशन दोरा किया जा रहा है और सविधान दिवस हम सब के जीवन के लिए समसा भारतियों के लिए एक बहुत ही महत्रपुन दिन कि इसी दिन आजाद भारत के बाद इस देश के गंतंत्र भारत बनने की परिकलपना की गई सविधान बाबा राम बाबा रमिटकर के नत्युत्यों में इसे गड़ा गया और हमारा देश का सविधान जो है वो समानता संद्नता से लेकर जितने भी एक नागिरिक के अधिकार होते हैं उसको पूर्ण तर से चिन्नित करता है और देश को संभूपता देने के लिए देश में हर जाती हर धर्म हर समाज को एक कड़ी में जोड़कर एक ऐसा गरंत मनाया गया है जो इस देश के प्रगिती के लिए एक बहुती बड़ा कारण है क्योंकि उस सविधान के कारण ही आ आज हम विकासील है कलम विक्सित देश होंगे और इस में महत्वण भूमिका समीधान की है क्योंकि समीधान के कारण आज हम अद्यूगीग छेत्र में हमारे बहुत सारी क्लांतिया हुई है आज हम चंद्रयान हमारा पहुछा है तो यह सब उस कारण है कि समाज को आगे सब्सक्राइब यहां क समानता का अधिकार मिला। आज हम हैं इस भिलाई में कह सकता हूं कि वही परसीतिया है बारत कि है तो यहां मेनी भारत है और सविधान के सभी है और थि को यह पुरे राज्जी के लिए और देश के लिए सबसे महतरपूर डेवस की बाधब बत समिधान दिवस्ति जो आयुजन कर रहे हैं इसका मकसद यही है कि हम अपने एस्सोंसियेशन के माध्यम से समिधान की जो विसिस्ताइं कि सम्मिधान नहीं होने से हमें क्या नफ़ा नुक्सान हो सकता है क्योंकि हजारों साल पहले या 200 साल पहले जो अंग्रेश्चों का सासन हुआ करता था उस समय हम दो सम्मिधान के दाएरे में कोई काम हमको नहीं होता था तो सम्मिधान के वज़र से हमारी जिंदगी में क्या यहां बदलाव हुए इस संभिधान नहीं होगा तो हमा इसाथ क्या हो सकता है it is चीजें हम अपने लोगों को बतायें और संभिधान की रक्षा तभी हो सकती है जब हम संभिधान सम्मत काम करें उसमें हमको हख भी दिया गया है अधिकार भी दिया करतब करनी की आवसकता है तो एक परिचर्चा का यह हम उद्धेश है कि हम अपने एसोशीयेशन के माध्यम से समिधान को लोगों को घरघक तक पहुचाने का काम करें कारेक्रम में मंच संचालन महा सचीव विजय कुमार रात्रे ने किया तथा धन्यवाद ग्यापन कोशा अध्यक्ष अनिल कुमार खेलवार ने किया कारेक्रम को सफल बनाने में एसोशीयेशन के कारेकारी अध्यक्ष चेतललाल उपाध्यक्ष कुमार भारतवाज वेद प्रक जोनल सचिव संत ग्यानेश्वर गायकवार कालीदाज बगेल संजय कुमार आदी ने अपना महत्वपूर्ण योगदान दिया ग्रेंड एशियन न्यूस के लिए कैमरामैं संतोश शर्मा के साथ संजय दुबे